बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भाई आप लोग? RATNA NAHI है, SAMAJHNA HAI। SST general group English, इसका पार्ट 24, पार्ट 24 जी, part 24 general group English class ninth, part 24 हम करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले टॉपिक बता देता हूँ आपको ताकि आपका टाइम बच जाए, क्योंकि टाइम सबसे कीमती चीज़ है भाई। तो इसमें हम जो है वो सिंपल सेंटेंसेस को ज्वाइन करके कंपाउंड सेंटेंस बनाने का कॉन्सेप्ट जो है वो सीखेंगे नहीं, उसमें सीखने वाली तो कोई बात नहीं। हाँ, मेमोरी चेकिंग करेंगे अपनी, एक्सरसाइज दे दूंगा आपको, ख़ुद भी करूँगा, आप भी करें, आपकी टेक्स्ट बुक से ही, ठीक है। और जो ओवरव्यू होता है कि सिंपल सेंटेंस क्या होता है, कंपाउंड, ये मैं बताऊंगा, ये इसमें है। आपको लगता है वीडियो काम की है तो आप कंटिन्यू रखें वीडियो को, लगता है कि नहीं काम की नहीं है तो फिर आप भले बंद कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है इसमें, आपका वक्त जो है वो ज़ाया नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। तो बहरहाल डेली अब हमारे पास 3 बजे से लेकर 9 बजे तक 8 वीडियोज़ अपलोड हो रही हैं, 4 जनरल ग्रुप के लिए, 4 साइंस ग्रुप के लिए। जनरल ग्रुप के लिए matric Urdu, matric Pakistan study, class 9 से इस्लामियात और क्लास 9 से इंग्लिश, इनसे लेके हमने शुरू किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह अब इंग्लिश ख़त्म होके ये मैट्रिक की इंग्लिश शुरू हो जाएगी। और उसके बाद और साइंस ग्रुप के लिए first year chemistry, first year biology, first year mathematics, first year physics, biology, mathematics, chemistry, ये फर्स्ट ईयर से हमने ले ली। मतलब 8 वीडियोस डेली जो है, सिंधी को भी जल्दी शामिल करेंगे तो हर घंटे बाद घंटे बाद आप आधे घंटे बाद आपको वीडियो जो है वो मिल जाएगी। इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ और वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चंस पूछता हूँ, उनके जवाबात नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद होते हैं। डिस्क्रिप्शन मतलब नीचे मोर लिखा हुआ होगा, M O R E more, उस पर क्लिक करेंगे तो उसके अंदर जवाबात होंगे, उसके अंदर आंसर्स लिखे होंगे, ठीक है। जैसे इसमें भी मैं एक्सरसाइज दूंगा, खुद भी करूँगा, आप भी कीजिए। और जैसे ये वीडियो ख़त्म होगी इसी स्क्रीन के ऊपर आपको जो है sst exam की प्लेलिस्ट का लोगो नज़र आएगा, लिंक नज़र आएगा sst exam की, उस पर क्लिक करें, प्लेलिस्ट खुल जाएगी। sst exam की पिछली सारी वीडियोस जो हैं उसके अंदर मौजूद हैं, ठीक है भाई। शुरू करें तो सिंपल सेंटेंस क्या है, कंपाउंड सेंटेंस क्या है। सिंपल सेंटेंस एक सेंटेंस होता है, कंपाउंड सेंटेंस जो है वो दो सेंटेंसेस का मजमुआ होता है, जिसमें आप दो सेंटेंसेस को जोड़ देते हैं तो वो कंपाउंड सेंटेंस बन जाता है। जैसे कि Sohail and Aslam practiced a lot, full stop, they both got selected on the school tennis team.
यानी कि sohail और aslam ने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की, वो दोनों जो है वो सिलेक्ट हो गए स्कूल की टेनिस की टीम में। अब ये दो अलग जुमले हैं, आप चाहें तो इनको जोड़ दें, जब जोड़ देंगे तो फिर ये कंपाउंड सेंटेंस जो है वो बन जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ वर्ड्स सिर्फ उन्हीं को आप यूज़ करके इनको जोड़ सकते हैं। ठीक है भाई, नोट कर लें आप। And, but, because, but, because, as, so, as, so. ठीक है भाई, तो यहाँ पर ये एक दो तीन चार पाँच ये वर्ड्स हैं, इनमें से देखें कौन सा जो है यहाँ पर आप उसको लगाएंगे तो ये कंपाउंड सेंटेंस बन जाएगा। अगला सेंटेंस भी बता देता हूँ मैं आपको। Our house is very old, our house is very old, our house is very old, full stop. It is located near the new shopping area. It is located, it is located near, near the new shopping area. It is located near the new shopping area. New shopping area. मैं तो आप हिंट आपको दे दूं, अगर आपको सही इनमें से किसी को यूज़ करना है ना तो आप पढ़ के पहले दोनों सेंटेंस पढ़ के उनका आपस में ताल्लुक़ समझें कि किस तरह का ताल्लुक़ बन रहा है, अच्छा ताल्लुक़ बन रहा है, बुरा ताल्लुक़ बन रहा है, कोई ना कोई आपको रिलेशन की टाइप ज़रूर मिलेगी। ठीक है, रिलेशन तो है, ताल्लुक़ तो है, लेकिन आप ताल्लुक़ पे गौर करना है आपने समझ के कि ये दोनों जुमले बात क्या कर रहे हैं, उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पर इन दोनों को इनमें से किससे जोड़ सकते हैं आप। ठीक है, अच्छा, उसके बाद नंबर थ्री पे हमारे पास जो है sabiha was studying very hard. Sabiha was studying, studying very hard. Sabiha was studying very hard. She wanted to get the first position. She wanted to get the first position. First position.
First position in class, in class, full stop. Number four पे है her aunt is a good doctor, जिसको हम आंटी कहते हैं ना, her aunt aunt is a good doctor, full stop. She is also a good cook, she is also a good cook. Number five पे और लास्ट ये, my uncle always comes to Pakistan, my uncle always comes to Pakistan, comes to Pakistan in June, in June, full stop. He loves the mangoes available here, he loves the mangoes, mangoes available here. ठीक है भाई, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। No like no subscribe, only share.